हालो माई डियर फ्रेंड्स आप सभी का हमारी चैनल करेंटिश्टी पर स्वागत हैं दोस्त हम बात करेंगे अप्लाइड फिजिक सेकंड की तो अप्लाइड फिजिक सेकंड में आज बहुत इंपॉर्टन टापिक की बात करेंगे ये एलेक्ट्रो इस्टैटिक्स अर्थात बैद्दु इस्टिक की चैपकट का है तो इस चैप्टर से आज हम बात करेंगे आपसे बिंदु आवेस की कारण किसी बिंदु पर विभाओ तो इसका जो फार्मूला जनरेट होता है उसको मैं आपको बताऊंगा और इसके यूनिट से डाइमेंशन फार्मूले सब को यह नोट करने वाला हूँ और इससे पहले हमने बताया था कि बिंदु आवेस के कारण किसी बिंदु पर बिंदु आवेस के द्वारा उत्पन बैद्दु छेत की त्रियुता जो होती है इंटेंसिटी आप एलेक्ट्रिक फिल्ड डू पॉइंट चार्ज की कारण क्या होती है यह चीज हमने पिछले वीडियो में बताया था डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक दिया है वहाँ से चेक करके आप उस प्लेलिस्ट पर जाकर फिजिक्स को और वी वीडियो देख सकते हैं आज मैं आप से जो बात करने वाले दोस्त विभाओ तो यहाँ पर पर जससे आपका यह पोइंट एक ہے और एक पोइंट आपका बी है ठीके यहाँ का विभांतर वी-ए होगा, यहाँ का वी-बी होगा तो इनके बीच अर्थात यहां का कुछ अलग होगा विभाओ यहाँ का अलग होगा विभाओ तो दोनों प्वांट्स के अलग-अलग को नीचे विभाव के बिंदू से उचे विभाव के बिंदू तक ले जाने में करना पड़ता है तो सिंपल सा मतलब यहाँ पर जैसा कि आप समझ सकते हैं यह नीचे से उपर का मतलब यहाँ पर कम से ज्यादा की और यहाँ पर बात कर रहे हैं तो विभाव में अंतर आप रहे हैं वो क्या करते हैं बी से ए पॉइंट से जो आप ले जाते हैं उसके भी जो आप कारी करते हैं और उस आवेश से जब आप डिवाइट कर देते हैं जो आपको प्राप्त होता है वो आपका विभवांतर होता है तो विभवांतर का आपको फार्मूला आपको मिला दोस् यह मात्रक होता है विमा तो आपको नीचे यहाँ पर विमा कैसे निकाला जाता है आपको अगर मात्रक निकाल लेंगे तो आप विमा भी निकाल सकते हैं वो कैसे निकाल लेंगे उसके लिए आपको फार्मूला पता होना चाहिए फार्मूला यह है आपका डबलू अपान क्य डबलू आपका होता है जूल क्या होता है दोस्त जूल और नीचे आपका सेकंड होता है लेकिन आप जूल से फार्मूला को नहीं बता सकते हैं आप जूल नहीं आप जानते हैं डबलू बराबर क्या होता है आप दोस्त आपका एफ इंटू यस अर्थात आपका होता है फोर् फोर्स आपका होता है, फोर्स का डाइमेंसन होता है, एब बराबर M into A होता है, अर्थाद इसका होता है आपका डाइमेंसन, M L T minus 2, M आपका दर्मान का हो गया, A आपका, जो M L T minus 2 जो होता है, आपका तौरन का होता है, तो फोर्स का ये चीज़ आपका आगया, ठीक है, M L T minus 2 उपर आएगा और यह मीटर आल्रेड़ी आपका यहाँ पर दिया ही है और यह जो आपको नीचे दिख रहा है ampere into second यह simply आप ampere into second लिखेंगे ampere को a से denote करेंगे और time आपका capital T होगा तो simply उपर आपका दोस्त आएगा उपर जो आता है वो आपका आता है ml T minus 2 into कितना into L और upon आपका आता है a into a into T इसको जब आप solve करेंगे इसको उपर नीचे करेंगे तो आपका दोस्त क्या हो जाएगा यहाँ पर T के पार उपर जाएगा तो T पार minus 3 हो जाएगा simply आजाएगा आपका ml T minus 2 ml 2 ml 2 T minus 3 1 P minus 1 यह चीज़ आपका यहाँ पर आएगा ठीके तो यहाँ पर आपको प्राफ्ट लगा दोस्त यहाँ पर यह चीज़ आपको यहाँ पर पता लग गया ठीके अब चलते यहाँ पर आगे यहाँ पर समझेगा देखए अब यहाँ पर могуIT थे दोस्त की d points पर c d इसी तरह infinite तक क्या always होगा अगर हम उस points पर रखेंगे तो कितना उस पर आपका कितना विभव होगा यह चीज़ आपको निकालना है तो देखे दोस्त इसके लिए हम क्या करते हैं यहाँ पर इस figure में जैसे आप देख सकते हैं plus q always यहाँ रखा है a points का उस o points से यह जो plus q always है वो o points पर रखा गया है a points और o points के बीच की इदारवी आपके कितनी है distance r है b के बीच की हमने r1 मानी है c की r2 आप इस परकार लिख सकते हैं ठीक है इस परकार यहाँ पर यह r3 हो गया d और इस परकार आपका infinite तक है हमने यहाँ पर 4 points को लिया है यहाँ पर विभव निकालने के लिए देखिए यहाँ पर simply कहा गया कि माना plus q always कहा गया दोस्त प्लस q always किसी ऐसे माध्यम या बिंद को आपका जो o points से पर इस्तित है और इसको हम परावैदुतांग के परावैदुतांग के मीडियम में इस्तित है अब plus q always द्वारा उत्पन बैदुच्षेतर में बिंद o से r दूरी पर एक बिंदु a है और जिस पर बैदुत विभव ग्याद करना है इसके लिए हम एकांक धन आवेद प्लस q को अनंत से बिंदु a तक लाने में किये गए कारे की गढ़ना करनेंगे अर्था दोस्त आपको पता है जो आप किये गए कारे के मतलब एक जैसे फार्मूला होता है which equal to w upon q तो एकांक आवेद को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में जो कारे करना पड़ता है वही आपका विभाव होता है तो यहाँ पर क्या होगा कि हम उस एकांक आवेद को अनंत से a points तक लाते हैं कहां से अनंत से a points तक जो लाएंगे और जो कारे करना पड़ेगा वो आपका विभाव का लाएगा तो simply यहाँ पर आप figure के माद्दिम से समझे यह आपका क्या है दोस्ते यहाँ पर आपको plus क्यों आवेश o points पर है यह a है तो अनंत से अर्थात यहाँ से a points तक लाने में जो आपको कारी करना पड़ेगा वही a कांक आवेश को इस चीज़ को ध्यान दीजेगा जो कुलाम आपका आवेश होगा उसका value 1 होगा अर्थात a कांक होगा तो यह यहाँ पर जो a points तक अनंत से यह आपका यहाँ पर रखा हुआ है देखे रखने का मतलब यहाँ पर आपका जब इधर आप लाते हैं तो इस पर force कारी करता है ठीक है तो वही चीज यहाँ पर कहा गया जब अनंत से a points तक लाते हैं तो इसके विरुद्ध जो आप कारी करते हैं एकांक आवेश को लाने में जो आप कारी करते हैं वो आपका v अर्थात विभाव के इक्कल होता है तो उसी के आपको गढ़ना करना है तो simply हमने इसको यहाँ पर वही चीज आप से बताए गया है मैं directly जो आपको यहाँ पर बताया है वही चीज यहाँ पर दरसाए गया है तो आईए चलते हैं हम direct आपको फार्मूले से बताते हैं तो कहला point यह होगा कि f a पर points पर force कारी करेगा अर्थात है यदि बिंदू a पर plus q आवेस को कुलाम plus q कुलाम का एक परिच्छण आवेस इस्थित है ठीक है तब उस आवेस plus q के कारण लगने वारा बैदुत बल तो यहाँ पर क्या होगा कि a points पर हम मानते हैं कि plus q जो आपका q कुलाम plus q कुलाम जिससे आप कहते हैं testing charge वो आपका यहाँ पर रखा हुआ है और plus q आवेस यहाँ पर o points पर जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ पर रखा है तो जब उसको इधर लाएंगे तो क्या होगा कि यहाँ पर plus q के कारण लगने वाला बैदुत बल तो जब इसको इधर लाते हैं यह points पर तो यहाँ पर plus q आवेस पर इस यह q नाट पर जो q नाट आपको दिख रहा है इस पर plus q के कारण एक force कारी करेगा जिसे आप बैदुत बल कहेंगे और उसका जो फार्मूला हैगा वो f h equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 के q q q not upon r square अर्थात वहाँ फार्मूला होता है q1 q2 upon r square तो यहाँ पर q1 की जगह पर आपका plus q है और q2 की जगह पर आपका q not होगा testing charge ठीक है तो यहाँ पर आपका fa का फार्मूला आगया f h equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 के q q q not upon r square अब r q है दोस्तों हमने माना है कि o a points जो है वो आपका o points से अर्थात उस plus q4 से r distance पर है तो इसलिए यहाँ पर r square newton हो गया अब आपको दूसरा point से आपको यहाँ पर क्या होगा अब हम मानते हैं कि यह परिछण always b point पर हो अर्थात अभी हमने क्या निकाला a points पर अब हम यहाँ पर कहते हैं कि b points पर अगर वो q naught आपका always testing charge इस्तित है तब उस पर कितना force कारेगा तो simple सा वही चीज लिखना है आपको दोस्त क्या लिखना होगा fb is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught के वही फार्मूला होता है q1 q naught upon r square तो q1 q naught तो आपका same रहेगा अर्थात यहाँ पर जो plus q था वो आपका q1 हो गया और जो यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर आपने जो q naught और a points पर रखता हमने 2 b points पर रख दिया तो आपका वही q औq naught ही रहेगा लेकिन distance आपकी change हो जाएगी अब आपकी distance r से r1 हो जाएगी तो यहाँ पर फार्मूला बन जाएगा fb is equal to 1 upon 4 5 epsilon naught के q q naught upon r1 square newton अब देखिए यहाँ पर इस परकार आप solve करते जाएगे तो बहुत लंबा होगा इसलिए यहाँ पर क्या होगा कि हम fba अर्थात force b और a का हम यहाँ पर क्या निकेएगे यहाँ पर घुलोततर माध लेगे तो यहाँ पर आपको क्या लेना होगा दोस्त चुक्कि हम मानते हैं कि b a और दोनों बहुत समीप हैं इसलिए इनके बीच बल का माण b वा a के बलों के घुलोततर माध के बराबर होगा तो गुलोतर मार्द का आपने एक फार्मूला दोस्त पढ़ा होगा G बराबर अंडर रूड अबी क्या पढ़ा था G बराबर अंडर रूड अबी आपने पढ़ा होगा या आपने दोस्त पढ़ा होगा कि ABC अगर आपका गुलोतर सेड़ी में होते हैं तो B square बराबर क्या होता है? AC, B square बराबर क्या होता है? AC, तो उसी प्रकार यहाँ पर क्या होगा? कि FBA is equal to under root FB minus FA, अर्था जो दो आप force लिखाने हैं, उसको root के अंदर लिखना है, और FBA, FBA का मतलब आप क्या कह रहे हैं? कि B से A लाने में अब कितना force कारी कर रहा है? समझेगा? अभी आपने यहाँ पर क्या है? अनन्द से A points तक लाने में जो आप को कारी करना पड़ा, ठीक है? उसके विरुद्ध तो वो आप निकाला, दोस्तों उसमें force कितना उसपर कारी कर रहा है, वो चीज़ आपने निकाला अब फिर हमने क्या किया? अनन्द से B points पर लाया, तब उसपर force इतना जो आपको यहाँ पर 1 upon 4, 5, 7, not Q1 Q not upon R1 square निकाला अब हम कहते हैं कि B से A points तक लाने में कितना उसपर force कारे करेगा, तो जब B से A points तक लाएंगे, तो ध्यान दीजिए यह आपका B के value होगा, जो आपको यहाँ पर लिख दिना है, तो 1 upon 4, 5, 7, not के Q not, Q, Q not upon R1 square होगा, इसी को simply A की value यहाँ पर रख देंगे 1 upon 4, 5, 7, not के Q, Q not upon R square, यह दोनों Q, Q1, यह आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर आपका क्या होगा, Q, Q not यह भी square होगा, तो यह भी आपका बाहर होगा, लेकिन आप ध्यान से देखिए, नीचे भी आपका R और R1 square दोनों square है, इसलिए यह पूरा का पूरा आपका बाहर हो जाएगा, अर्थात यहाँ पर roots में कोई नहीं होगा, 1 upon 4 pi epsilon not, Q, Q not R1 into R Newton, यह आजाएगा आपका FBA, अब आपको इसी प्रकार यहाँ पर निकालना होगा, अब आपका force कितना, force आपने निकाल लिया अब आपको यह निकालना होगा, कि यह परिछण always plus Q not को B से A तक लाया जाए, तो यहाँ पर कितना कारी करना पड़ेगा, देखे, अभी आपने force निकाला FBA ठीक है, FBA अपने force निकाला, अब हम यह कहते हैं कि अभी आपने, हमने यही चीज आपको समझाया, कि अब आप B से A लाएंगे, तो अभी force जो कारी कर रहा था, force जो लग रहा था, वो कितना कारी करना पड़ेगा, उसके विरुद्धम को लाने में, अर्थाद B से A लाने में तो यह चीज जब आप निकालेंगे, तो आपका इसकोई वैलू तो यह आप डारेक्टली आप पुट कर देंगे, वान अपान फॉर पाइप साइलन नाट के, क्यूं क्यूं नाट अपान आरवन इंटू आर, लेकिन डिस्टेंस क्या होगा, डिस्टेंस ध्यान से समझेगा B A, B A का मतलब यहाँ पर हमने क्या माना है, इसकी डूरी R है और यहाँ से R1 है, तो यहाँ डिस्टेंस यह आपको निकालना है A और B के बीच डिस्टेंस, तो यह बड़ी कौन है, आप बताइए, बड़ी कौन है दोस्त, यह R1, यह सबसे नीचे वाली आप बिल्कुल नहीं देखेगा, हम बात कर रहा है इस पॉइंट्स पर A और B की, तो यहाँ पर आपको A और B को देखना है, तो यहाँ पर जब आप A और B देखेंगे यहाँ पर तो आपका यह सबसे लंबी लेंध है और यह से कम है, तो यहाँ पर जब आप R1 में से R को घटा देंगे तो यह A और B के बीच की डिस्टेंस आपको प्राप्थ हो जाएगी तो सिंपली यहाँ पर आपका होगा क्या दोस्ते आप R1 माइनस R करेंगे तो A, B की जो लेंध है, यह B, A की जो दूरी आई वो R1 माइनस R आई तो सिंपली यहाँ पर आप क्या करेंगे पुट कर देंगे दूरी की जगह पर R1 माइनस R आगे दोस्ते यहाँ पर यह होगा आपका अब इसको हम लिख सकते हैं 1 अपान यह आप देख रहे हैं इसको Q Q0 अपान 4 5 epsilon 0 K और यह आपका R1 माइनस R अपान R1 इंटू R अब क्या करते हैं यहाँ पर इसको आप अलग-अलग कर दीजे मतलब R1 अपान R1 इंटू R हो गया माइनस R अपान R1 इंटू R हो गया 1 R से मतलब 1 R1 से R1 कैंसिल हो जाएगा तो 1 अपान R1 आ आ जाएगा और यह R को R से जब कैंसिल कर देंगे तो 1 अपान R माइनस 1 अपान R1 आएगा हमने किया क्या दोस्ति यह जो आप नीचे देख रहे हैं इसको हमने दोनों से दोनों को नीचे अपान में कर दिया तो आ जाएगा आपका 1 अपान R1 1 upon R minus 1 upon R1 जूल अब देखिए अब ही आपने क्या निकाला कि B से A कारी करने में अब आपको इसी प्रकार सबका निकालना है इसी प्रकार आपको C से B लाने में कितना कारी करना पड़ेगा ये चीज़ निकालना है अर्थात जैसे कि आपने यहाँ पर B से A लाने में कितना कारी किया वो चीज़ आपने निकाला अब आपको निकालना होगा C से B आपने लाने में कितना कारी किया फिर निकालना होगा आपको D से C लाने में कितना कारी करना पड़ेगा फिर आपको अनंत से D points तक लाने में आपको कितना कारी करना पड़ा 1 upon 4 q q not upon 4 5 epsilon not k 1 by r minus 1 by r1 तो simply इसको लिखना है दोस्त w c b is equal to ये चीज आपको पूरा same लिखना है और ये आपको क्या करना है ये आपको थोड़ा change करना है ये लिखेंगे आप 1 by r1 minus 1 by r2 चुकि आपका distance जो होगा वो change होगा 1 by r1 minus 1 by r2 इसलिए कर रहे है चुकि ये आपकी अप distance हो गई 1 by r2 ये चीज आपका हो जाता है तो ये आप c और b की बात करेंगे तो इसमें r2 और r1 की बात करेंगे ये चीज आप देखकर भी लिख सकते हैं या फिर आप first point को आप लिख लेंगे तो इसी को देखते हुए सभी आप लिख दीजे तो आपका जब ये चीज आ जाएगा तो इसी को देखते हुए आप w c b लिख देंगे 1 upon r1 minus 1 upon r2 जूल फिर आप इसी प्रकार c से d आपका जो d से c point तक d से c 3 और जब आप जा रहे हैं तो वो चीज आप लिख देंगे q q not 1.45678k 1 upon r2 minus 1 upon r3 कुछ किया नहीं जा रहा है दोस्ते simply ये r2 था तो हमने 1 upon r2 minus 1 by r3 कर दिया ठीक है इसी प्रकार आप करते जाएंगे अब यहाँ पर क्या होगा कि इस प्रकार सभी अन्यभागों के कारे बराबर होगा अर्थाद इनका total योग जब करेंगे तो यहाँ पर क्या करते हैं कि परिछड आवेस को जो आपका है testing charge जो है उस plus q not को अनंत से a points तक लाने में किया गया कारे जो होगा अब क्या करेंगे total कारे कर देंगे अर्थाद w बराबर क्या होगा w ba plus w cb plus w dc plus w not तक अर्थाद infinite तक आपका इसी परकार जुड़ता जाएगा अर्थाद जितने points आप मानते जाएंगे जुड़ता जाएगा तो यहाँ पर हमने 3 points लिया है तो आपका simply हो जाएगा आपने 4 points लिया और आपके 3 वर की इस परकार दिखाई दिये तो यहाँ पर क्या हो जाएगा q upon q not 1 upon 4 pi epsilon not आप देखेंगे into k यह सभी में कामन होगा अर्थाद आप देख सकतें यह 3ों में क्या है कामन तो पूरा का पूरा आप इसमें से बाहल ले लिजे अर्थाद यहाँ पर लिखेंगे तो जोडेंगे तो इसको हम पूरा बाहल ले लेते हैं बचेगा क्या दोस्त आपका यह बचेगा 1 by r minus 1 by r1 क्या बचेगा दोस्त 1 by r minus 1 by r1 बचेगा और यहाँ पर आपका जो आप सी भी देख रहे हैं इसमें बचेगा 1 by R minus 1 by R2 फिर आगे दोस्तों आपका होगा 1 upon R2 minus 1 by R3 फिर आगे आपका हो दोस्तों 1 by R3 minus 1 by R4 plus 1 by R4 minus 1 by R5 इसी प्रकार आपका बढ़ता जाएगा और लास्ट में minus 1 by infinite अर्थाद infinite तक आपका जाएगा अब आप देखिए एक ध्यान से देखेगा कुछ cancel होता आपको दिख रहा है बिल्कुल देखिए यह अगर आप ध्यान से देखें तो दोस्तों 1 by R1 और यह आपका minus है यह आपका plus है तो यह आपका cancel हुआ minus 1 by R2 plus 1 by R2 minus 1 by R3 plus 1 by R3 इसी प्रकार आपका इस प्रकार यह सभी cancel हो जाएंगे और बचेगा only 1 upon R क्या बचेगा 1 upon R और यही आपका हो जाएगा 1 by R इससे multiply कर देंगे तो total आपका work आजाएगा q q naught 1 upon 4 pi epsilon naught k into R यह आपका formula नीचे हो जाएगा अब देखिए आगे formula क्या होगा दोस्ते देखे यह चीज़ आपका यहाँ पर बचेगा ठीके तो बीच के सारे क्या हो जाएगे पद कट जाएगे जैसा कि यहाँ पर आपको बता भी दिया गया तो आपका आजाएगा 1 upon 4 pi epsilon naught k q q naught upon R यह चीज़ आपका क्या है दोस्ते यह आपका भी work आया ना की विभाव और विभाव आपको पता है विभाव का formula होता है which equal to w upon q naught तो which equal to w upon q या q naught जब formula होता है तो simply यहाँ पर करना क्या है कि हम उस q naught को या फिर आपने वैसे भी इसको क्या माना है एकांग माना है अर्थात कि बिदू A पर विभाव एकांग धन आवेस को अनन्त से एक धन आवेस को जो टेस्टिंग चार्ज है एक कुलाम आवेस को अनन्त से बिंदू A तक लाने में किये गए कार के बराबर होता है आपका विभाव तो simply आपका हो जाता है which equal to w upon q तो यहाँ पर क्या होगा दोस्त क्यू नाट क्यू नाट आपके cancel हो जाएंगे और जब यह cancel हो जाएंगे तो फार्मूला आएगा one upon four five epsilon naught क क्यू बाई आर वोल्ट तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह चीज आपका फार्मूला आजाएगा यहाँ पर के भी हटा दिया गया निर्वाद के लिए या फिर एर के लिए के कामान जो आपका होता है दोस्त कितना होता है one होता है के कामान कितना होता है one होता है तो फार्मूला आपके potential का जो आ लखिये उपर सबसे पहले ही वेताया तो आसा करते हैं यह चीज आपने समझा होगा कैसे आपको निकालना था कुछ भी नहीं होता है दोस्त आपको यहाँ पर 4 points ABCD मानना था और यहाँ पर distance 1R, 1R1, R2, R3 इस प्रकार मान कर यहाँ पर क्या होता है कि एक कुलाम आवेस को अन बार FB निकालना था फिर दोनों का आपको geometric mean करना था अर्थात गुडो तरमाद निकालना था जब वह चीज आप निकाल लेंगे जो आपका होगा FBA और फिर आप जानते हैं कार बराबर बल गुड़े विस्थापन या बल गुड़े विदूरी तो simply यहाँ पर आपको बल A की बीच जो सबसे बड़ी है तो आपका कौन बड़ी है R1 तो R1 माइनस R कर देंगे तो आपका आजाएगा A और B की बीच की दूरी तो simply आप यहाँ पर देख सकते हैं वही चीज हमने यहाँ पर बिलकुल clear सभी points से लिखा है ठीक है वही चीज यहाँ पर आया उसको हमने R1 R से डिवाइड कर दिया इसी प्रकार आप इसको लिखते जाएंगे और कारे के बाद आपको कारे बराबर हमने आपको क्या बता है जो potential P व बराबर क्या बता है W अपान Q नाट तो जो आपका कारे का फार्मूला आएगा कारे का फार्मूला दोस्त कितना है आपका यह आ लू को वन कर सकते हैं तो वीडियो दोस्त यहीं तक था आज के वीडियो में दोस्त इतना ही आसा करते हैं आपने वीडियो यहीं तक देखा होगा और वीडियो आपको अच्छा भी लगा होगा तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों को सेर जरूर करिएगा और प्लीस चैन